Hello friend, welcome back to my channel. कैसे हो आप लोग? मुझे उम्मीद है कि आप लोग बहुत अच्छे होंगे। आज मैं नए प्रोडक्ट का रिव्यू करने जा रही हूँ। ठंड का मौसम, जैसा कि आप लोग को पहले से पता है, ठंड का मौसम शुरू हो चुका है। अब हम लोग ऊनी कपड़े को पहनेंगे और फिर हम लोग ठंड के मौसम में उस कपड़े को पहनते पहनते जब कपड़ा गंदा हो जाता है तो उसे हम लोग को साफ भी करने की ज़रूरत होती है। तो उसके लिए ये स्पेशल है Godrej easy liquid detergent, gently cleanness and softness, winter wear, chiffon and silk. Friends, mainly ये उलन के कपड़े के लिए लोग जानते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है। इससे आप सीफोन और सिल्क के भी कपड़े धो सकते हैं, जो कि बहुत महंगे कपड़े होते हैं। उसको धोने के लिए हमें लिक्विड डिटर्जेंट की ज़रूरत होती है। तो आज मैं आपको बताऊंगी कि इस डिटर्जेंट से कैसे धोएं और ये किस तरह से वर्क करता है हमारे कपड़े पे। ठीक है फ्रेंड, तो चलिए शुरू करते हैं। जैसा कि फ्रेंड्स आपको पहले से पता है, ये एक डिटर-, लिक्विड डिटर्जेंट है। इसे धोने के लिए हमें किसी तरह के कपड़े को लिक्विड डिटर्जेंट से धोने के लिए हमें कपड़े के प्रोटेक्शन का बहुत ध्यान रखना पड़ता है। ये हमारे क-, कपड़े के देख रेख के लिए बहुत अच्छी होती है। इसकी फ्रेगनेंस की बात की जाए तो इसकी फ्रेगनेंस भी बहुत अच्छी होती है फ्रेंड। और इसकी क्वांटिटी की अगर बात करें, इसकी क्वांटिटी ये 40 ग्राम का है और ये 10 रुपये में मैं ख़रीद कर लाई हूँ इसे। 10 रुपये का प्रोडक्ट है। ये 2-3 वेरिएंट में आता है और इस, ये बड़े, ये बड़े डब्बे में भी आता है फ्रेंड, लेकिन मेरे पास अभी बड़े डब्बे, बड़ा डब्बा नहीं है। मैं ये छोटा पाउच लाई हूँ। ये कम से कम तो 5 से 6 कपड़े को आपको आराम से धो देगा। जैसा कि आप लोग को पहले से पता है फ्रेंड कि ये एक अच्छी प्रोडक्ट है, लिक्विड डिटर्जेंट है और इसे जो बनाती है वो है गोदरेज कंज्यूमर प्रोडक्ट, जो कि इंडिया की ही कंपनी है। ये कोई चाइनीज, चाइनीज कंपनी की प्रोडक्ट, प्रोडक्ट नहीं है, ये इंडिया की प्रोडक्ट है और देसी चीज़ है ये। जैसा कि आपको पता है, देखिए हिंदी में भी लिखा हुआ है, winter wear woollen silk chiffons और नाजुक कपड़ों की करे सौम्य सफाई और उन्हें बना के रखे कोमल। ये पहले से ये चीज़ बता रहा है। अब मैं इसे बताती हूँ कि इसे साफ कैसे करना है कपड़े को। सबसे पहले आपको कम से कम तो आपको एक टब लेना है, टब में पानी डालना है। ये 5 से 6 कपड़े के लिए, 7 कपड़े को भी डाल सकते हैं। अगर आपके पास 10 कपड़ा है, 10 कपड़े तक को ये आराम से साफ कर देगा। इसको लेना है और ये इसकी देखिए कंसिस्टेंसी कैसी होती है, इसकी फ्रेगनेंस भी बहुत अच्छी होती है फ्रेंड। ये देखिए आप देख सकते हो ये इस तरह का होता है। आपको इस तरह से इसको निकाल लेना है और टब में पानी घोल करके इसको 10 से 15 मिनट कपड़े को डाल देना है उसमें। उसके बाद 10 से 15 मिनट कपड़े को निकालने के बाद उसे अच्छे पानी से साफ करके छां में कपड़े को सूखने के लिए दे दीजिए। और उसके बाद आप देखिएगा कि कपड़े की जो सॉफ्टनेस है वो बहुत अच्छी रहती है, उसकी कलर भी बहुत अच्छी रहती है, उसकी कलर ख़राब नहीं होगी। अगर आप इससे कपड़े को धोएंगे, उलन के कपड़े को, शिफॉन के कपड़े को, सिल्क के कपड़े को, तो कपड़ा कभी ख़राब नहीं होगा। और कपड़ा फट जाएगा फ्रेंड, लेकिन उसकी कलर कभी नहीं जाएगी और ना ही वो कभी पुराना दिखेगा। तो फ्रेंड, अगर मेरा ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल हो तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। शेयर तो कम से कम ज़रूर कर दीजिएगा ताकि दूसरे को भी इसका फ़ायदा मिल सके। ठीक है फ्रेंड, मिलती हूँ फिर नए प्रोडक्ट के साथ। Thank you.